रख हौसला, वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चल के समंदर भी आएगा, थक कर ना बैठे मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। तो एनर्जी बूस्टर आपका अपना channel quiz of the day with AJ में आपका स्वागत है। और आज है 15 अक्टूबर और आज मैं लेकर के आया हूं Heat exchanger से रिलेटेड ये हमारा तीसरा वीडियो। आप इस तीनों वीडियो को देख लो, एग्जाम में Heat exchanger से related question को खोज खोज के सॉल्व करोगे। जी हाँ, अगर आपसे बाय चांस वो दोनों वीडियो मिस हो गया है तो दोनों वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूं, जाके आप जरूर से जरूर देख लें, आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफी फायदेमंद होने वाला है। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो वीडियो तो चैनल को Subscribe कर दें, bell icon दबा दें, जिससे कि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। तो बिना समय गवाते हुए बढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। हमारा पहला क्वेश्चन है, which of the following statement is correct. इसमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। आजकल ऐसा ट्रेंड चला है, ये स्टेटमेंट करेक्ट वाला क्वेश्चन आता है एग्जाम में, इसलिए मैं ये क्वेश्चन डाल दिया हूं। और खास करके पानीपत रिफाइनरी के एग्जाम में तो ये ऐसा क्वेश्चन आता ही आता है। तो फर्स्ट ऑप्शन बढ़ते हैं। ऑप्शन ए कह रहा है कि एक counter flow heat exchangers, counter flow heat exchangers में fluid enter and leave at perpendicular end. Fluid enter करता है और लीव करता है परपेंडिकुलर एंड पे। तो जरा देखते हैं भाई, देखते हैं। यह है आपका काउंटर फ्लो Heat exchanger. इसमें हम देख रहे हैं कि यहां से इन हो रहा है, यहां, यहां से लीव हो रहा है, तो कहां परपेंडिकुलर हुआ? ये यहां, यहां से इन हो रहा है और ये यहां से आउट हो रहा है, तो ये दोनों कहां परपेंडिकुलर हुआ? तो ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल गलत हो गया। अब देखते हैं भाई दूसरा स्टेटमेंट क्या कहता है। दूसरा स्टेटमेंट है in cross flow heat exchanger fluid flow in the same direction. Cross flow heat exchanger में फ्लूइड फ्लो का डायरेक्शन सेम होता है। तो जरा देख लेते हैं भाई, ये देखिए, ये क्रॉस फ्लो है। क्रॉस फ्लो में देख रहे हैं आप, इधर से इन हो रहा है, इसमें इधर से इन हो रहा है, तो कहां हुआ सेम डायरेक्शन में? तो ये भी गलत हो गया। तीसरा ऑप्शन है in parallel flow heat exchanger, parallel flow heat exchanger में fluid enter and leave at opposite direction. Parallel flow में अब बताना है आपको, पैरेलल फ्लो में क्या इंटर करता है लीव करता है अपोजिट डायरेक्शन में। तो जरा देख लेते हैं भाई, ये देखो, ये है आपका पैरेलल फ्लो। आप देख रहे हैं कि यहां से ये इन हो रहा है, ये यहां से इन हो रहा है, तो यहाँ, यहाँ और यहाँ से आउट हो रहा है, यहाँ से आउट हो रहा है, मतलब ये दोनों जो है अपोजिट डायरेक्शन में, यहाँ से इन हो रहा है, यहाँ से आउट हो रहा है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग हो गया, सेम डायरेक्शन में इन करता है, सेम डायरेक्शन में आउट होता है, ठीक है। और हमारा अगला क्वेश्चन ऑप्शन है option D, double pipe heat exchanger. In double pipe heat exchanger one pipe is fixed concentrically inside a larger pipe. तो ये बिल्कुल सही ऑप्शन है कि डबल पाइप Heat exchanger में आप लोग जानते हैं कि एक पाइप के अंदर में जो है दूसरा पाइप को जो है क्या किया जाता है, लगाया, लगाया जाता है, ठीक है, कंसेंट्रिकली, ठीक है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे ये इसका राइट आंसर हो गया, ओके। और यहाँ पे अब थोड़ा सा देख लेते हैं इस डबल पाइप हीट एक्सचेंजर्स के बारे में, थोड़ा सा देख लेते हैं। डबल पाइप हीट एक्सचेंजर्स के बारे में आप थोड़ा सा देख लीजिए कि double pipe heat exchangers, it is the simplest form of heat exchanger consisting of pipe fixed concentrically. जैसा कि हम पी-, बताए आपको, double pipe heat exchanger is used when flow rates of fluid is less and heat duty is small, ठीक है। तो इस टाइप का तो क्वेश्चन भी हम दूसरे वीडियो में करवाए हैं कि heat, double pipe heat exchanger का यूज कहाँ किया जाता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये यहाँ पे ये डबल पाइप Heat exchanger का ब-, ये बताया हुआ, ये देख रहे हैं कि एक पाइप के अंदर, पाइप के अंदर इसमें एक पाइप डाला हुआ है, ठीक है। तो इसमें यहाँ से इन होता है फ्लूइड और यहाँ से आउट होता है, और फिर इसी तरह से इ-, अंदर में जो ट्यूब है उसमें यहाँ से इन होता है, यहाँ से आउट होता है। तो पाइप के अंदर इसमें पाइप लगाया जाता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है कि the automobile radiator is, radiator is a heat exchanger of. Automobile का रेडिएटर जो है किस टाइप के Heat exchanger का उस, वो एग्जाम्पल है, किस टाइप का उसमें Heat exchanger लगा होता है। ये काफी शानदार और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है और ये आने वाला क्वेश्चन है। तो option A parallel flow, option B counter flow, option C cross flow, option D regenerative flow. तो इसका जो राइट आंसर है वो है क्रॉस फ्लो। ऑटोमोबाइल का जो रेडिएटर होता है वो क्रॉस फ्लो होता है। तो जरा हम फोटो के माध्यम से देख लेते हैं जिससे कि हमारे, अ, सबकॉन्शियस माइंड में याद हो जाए। ये देखिए, ये है आपका रेडिएटर, ठीक है, ये है आपका रेडिएटर। आप देख रहे हैं कि इसमें एक तरफ से इधर से इधर से ऑयल इनलेट करता है, इधर से ऑयल आउट, ऑयल जो है निकलता है, और एयर इधर से इन करता है, इधर एयर निकलता है, इस टाइप से, इस टाइप से, एक इधर से और एक इधर से। तो ये आप जानते हैं कि ये किस टाइप के फ्लो का एग्जाम्पल है, तो ये है क्रॉस फ्लो। ठीक है, ये किस टाइप का है, क्रॉस फ्लो का। हम आपको पी-, पीछे क्रॉस फ्लो के बारे में बता चुके हैं, यहाँ देखिए क्रॉस फ्लो के बारे में हम बता चुके हैं। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा तीसरा क्वेश्चन है, air can be best heated by steam in heat exchanger. Air को जो है स्टीम के द्वारा हीट किया जाता है किस टाइप के Heat exchanger में? Option A plate type heat exchanger, option B double pipe with fins on steam side, और double pipe type heat exchanger with fins on air side. Exam में कंफ्यूज नहीं होइएगा, ध्यान से पढ़िएगा। यहाँ पे कह रहा है स्टीम साइड, यहाँ पे कह रहा है एयर साइड, और ऑप्शन डी है shell and tube type heat exchanger. तो इसका जो राइट आंसर है वो है option C, double pipe with fins on air side. Double pipe heat exchanger, लेकिन उसमें एयर साइड में फिन्स लगाया लगा होता है। ठीक है, तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन पे देखने से पहले यहाँ पे आप देख लीजिए ये डबल पाइप Heat exchanger जो आपको हम पिछले क्वेश्चन में भी दिखाए थे, यहीं पे देख रहे हैं कि ये स्टीम से हीट किया जाता है। ठीक है, एयर साइड, एयर साइड वाले में। ठीक है, तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और ये क्वेश्चन देख लीजिए, ये क्वेश्चन पानीपत रिफाइनरी के एग्जाम में एक बार आया हुआ है। अगर आप पानीपत रिफाइनरी का एग्जाम दिए होंगे तो आपको बहुत अच्छे तरह से पता होगा। और ये सब क्वेश्चन तो ओपी गुप्ता में दूर दूर तक नजर नहीं आता है। तो ये क्वेश्चन बताना है कि recognise the given shell and tube heat exchanger, ये बताना है कि इस फोटो में ये देख के बताना है किस टाइप का Heat exchanger है। और ये पानीपत एग्जाम रिफाइनरी में डायरेक्ट ये क्वेश्चन छपा था। ठीक है, तो option A one two heat exchanger, option B two three heat exchanger, option C two four heat exchanger, option D three six shell and tube heat exchanger. तो आ, इसका जो राइट आंसर है वो है three six shell and tube heat exchanger. ठीक है, तो कैसे है, तो इसमें आप देख रहे हैं कि यहाँ से इन हो रहा है और सॉरी यहाँ देखिए, यहाँ से इन हो रहा है और ये इन होने के बाद ऐसे करके ऐसे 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 करके फिर यहाँ निकल गया। ठीक है, और इसी तरह से सेल में यहाँ से इन होता है। ठीक है, और फिर ये यहाँ से निकल जाता है। तो तो इसमें आप देखें कि कितना ट्यूब साइड में ये कितना, ये ऐसे गया एक दो, ये वाला तीन, ये वाला चार, ये वाला पाँच, ये वाला छः, ठीक है। मतलब ट्यूब साइड में छः पासेस है। ट्यूब साइड में कितने पासेस में? छः पासेस है। और सेल साइड में आप यहाँ, यहाँ पे देख रहे हैं दो सेगमेंट में बटा हुआ है और यहाँ पे तीन पासेस हैं। मतलब सेल साइड में तीन पासेस और ट्यूब साइड में छः पासेस। और आपको हम बताए हुए हैं जब पहला वाला नंबर होता है सेल साइड का, पहले ही वीडियो में आपको बताए हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर यहाँ पे three six shell and tube heat exchanger हो जाएगा, ठीक है। तो देखते हैं इसका वही जो बात हम बताए वही बात यहाँ हम लिख के लाए हैं कि in the provided figure we see six passes for the tube, ठीक है, and two partition walls present in the shell which divided into three parted, hence the shown figure is three six shell and tube heat exchanger, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है which is the major mean of heat transfer in double pipe heat exchanger. Double pipe heat exchanger में जो हीट ट्रांसफर होता है वह किस मीडियम में होता है? Option A convection, option B conduction, option C radiation, option D combined convection and conduction. तो हमारा इसका राइट आंसर है कन्वेक्शन और कंडक्शन दोनों होता है उसमें, ठीक है। तो जरा सा देख लेते हैं कि in double pipe heat exchangers the fluid is in in a constant uniform motion inside a pipe. Pipe में क्या होता है कि फ्लूइड कांस्टेंट यूनिफॉर्म मोशन में होता है, किसकी वजह से? तो फोर्स कन्वेक्शन की वजह से। That remove the flow fluid from the wall by dynamic mixing which increase the overall bulk temperature of the fluid. और the separating wall is the heat transfer medium that carries heat from the hot fluid to the cold fluid through conduction. मतलब तो आपको याद, याद यहाँ रखना है कि दोनों में जो इसमें जो है कन्वेक्शन और कंडक्शन दोनों होता है shell and tube heat exchangers में। ओके, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है how many times do we have to calculate the Nusselt number in double pipe heat exchanger. Double pipe heat exchangers में नसेल्ट नंबर कितना बार कैलकुलेट किया जाता है? ऑप्शन ए एक बार, ऑप्शन दो दो बार, तीन बार या चार बार। तो इसका जो राइट आंसर है वो है दो बार। नसेल्ट नंबर इसमें दो बार निकाला जाता है। इसका भी थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं।
इसका भी एक्सप्लेनेशन थोड़ा देख लेते हैं। For a double pipe heat exchanger we have to calculate the Nusselt number twice, दो बार। Once, once for the inner pipe to calculate convective heat transfer coefficient, एक बार जो है सो ट्यूब के लिए निकाला जाता है, सिमिलरली सेकेंड बार जो है वो एनुलस साइड के लिए निकाला जाता है। ठीक है, तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है falling factor of heat exchanger can be calculated by. Falling factor heat exchangers में कैसे कैलकुलेट किया जा सकता है? Option A thermal resistance of heat transfer without scaling and thermal resistance of heat transfer with scaling, या फिर thermal resistance of heat exchanger with scaling और thermal resistance of heat exchanger without scaling, या ऑप्शन डी है, इसमें माइनस है, उसके बाद है thermal resistance of heat exchanger without scaling multiply thermal resistance of heat exchanger with scaling, option none of this. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, कि thermal resistance of heat exchanger with scaling, scaling के साथ जब स्केलिंग हो गया है तो उसका थर्मल रेसिस्टेंस निकाला जाता है, और जब, जब उस पर स्केलिंग नहीं था तो उसका थर्मल रेसिस्टेंस निकाला जाता है। दोनों का जो डिफरेंस होता है वो उसी तरह से हम लोग फॉलिंग फैक्टर निकालते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पे थोड़ा सा देख लेते हैं कि इस, ये फॉलिंग फैक्टर ये क्या होता है। जनरली क्या होता है, ट्यूब, ट्यूब में धीरे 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 ज़्यादा लंबे समय तक चलने से उसमें धीरे धीरे चोकिंग हो जाता है, यही है फॉलिंग फैक्टर। ये हम अलग अलग क्रॉस सेक्शन में अलग अलग एंगल से मैं दिखा रहा हूँ आपको फोटो। और इसमें देख रहे हैं ये पाइप, ये ट्यूब के ऊपर में भी स्केलिंग हो गया है, ठीक है। और ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट है जो जिसको सेल के अंदर डाला जाता है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन पे अभी हम पीछे बताए हैं वैसी पे एक क्वेश्चन भी है कि the scale form in a heat exchanger after a period of operation and provide additional resistance to heat transfer with some heat transfer coefficient. The reciprocal of this scale heat transfer coefficient is called. उसका ये, ये तो जो उस पे एक लेयर जम गया उसको स्केलिंग बोलते हैं, और उसका रेसिप्रोकल जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं फॉलिंग फैक्टर। ओके, तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
हमारा अगला क्वेश्चन है, the heat exchanger is said to be compact when its area density is. Heat exchangers को कंपैक्ट कब कहा जाता है? जब उसका एरिया डेंसिटी क्या होगा? ऑप्शन ए इक्वल टू 700 metre square पर metre cube, option B less than 700 metre square पर metre cube, option C more than 700 metre square पर metre cube, option D unpredictable. तो इसका जो राइट आंसर है वह है मोर देन 700 मीटर क्यूब पर मीटर क्यूब, तो उसको बोलते हैं कंपैक्ट Heat exchanger. अब थोड़ा सा इसमें देख लेते हैं, कंपैक्ट Heat exchanger का फोटो देख लेते हैं। जनरली क्या होता है कि the compact heat exchanger having large surface area per unit volume, ठीक है। तो आप देखें ही हैं यहाँ पे कि ये 700 मीटर स्क्वायर, 700 मीटर स्क्वायर पर मीटर क्यूब ये वॉल्यूम है। तो ये देख रहे हैं कि ये है कंपैक्ट, ये देख रहे हैं कंपैक्ट Heat exchanger है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है the compact, the compact heat exchanger are commonly used. Compact heat exchanger का यूज कॉमनली किसके लिए किया जाता है? Option A gas to gas heat transfer के लिए, या gas to liquid heat transfer के लिए, या बोथ के लिए, या नन ऑफ these के लिए। तो ये जो किया जाता है वो दोनों के लिए किया जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर सी है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, एक correction factor of LMTD is necessary in case of dash heat exchanger. Correction factor जो है एलएमटीडी का किस टाइप के Heat exchanger में एकदम जरूरी होता है? Option A cross flow, option B parallel flow, option C counter flow और option C D all of above. और counter flow for parallel flow, इस सब का चर्चा बहुत बार कर चुके हैं, आप लोगों को तो याद हो गया होगा। तो ये एलएमटीडी जो नेसेसरी होता है वो होता है क्रॉस फ्लो के लिए, ठीक है। ये इसका राइट आंसर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, it is not desirable to design the heat exchanger for LMTD correction factor of less than. Heat exchanger का जब डिजाइन किया जाता है तो एलएमटीडी करेक्शन फैक्टर जो है कितना से कम नहीं होना चाहिए, तो वो है, इसका ऑप्शन देख लेते हैं point nine nine, point nine five, point eight zero, point five five. तो इसका जो राइट आंसर है वो पॉइंट एट जीरो है। एलएमटीडी करेक्शन फैक्टर जो है Heat exchanger के डिजाइन में पॉइंट एट जीरो से कम नहीं होना चाहिए। ओके, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, which tube arrangement in a, in a heat exchanger would facilitate highest heat transfer rate. इसमें से किस टाइप का पिच होने से, हीट ट्रांसफर रेट हाईएस्ट होगा? Option A triangular pitch, option B square pitch, diagonal pitch, या फिर heat transfer rate is independent of the tube arrangement. तो इसका जो राइट आंसर है वो है ट्रेंगुलर पिच। पिच के बारे में हम पहले ही वीडियो में आपको बताए हुए हैं फोटो के द्वारा। तो जब ट्रेंगुलर पिच होगा, ट्यूब का जो अरेंजमेंट होगा ट्रेंगुलर होगा इस तरह से, तो उसमें जो है हीट ट्रांसफर रेट सबसे हाईएस्ट होता है। ओके, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है which tube arrangement in a heat exchanger would facilitate highest heat transfer. ये तो हो गया, ये क्वेश्चन हो गया। अब अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा कि the ratio of tube length of shell diameter in case of liquid shell and tube heat exchanger ranges from. कह रहा है कि the ratio of tube length to shell diameter, tube length और सेल डायमीटर का जो रेशियो होता है in case of liquid shell and tube heat exchanger में वो कितना होना चाहिए? ऑप्शन ए दो से चार या तीन से पाँच या चार से आठ या छः से बारह। तो इसका राइट आंसर जो है वो चार से आठ होना चाहिए उसका रेशियो। ठीक है, तो फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है if a single tube pass heat exchanger is converted to two passes for the same flow rate, the pressure drop per unit length will be dash times. अब बताइए कितना हो जाएगा अगर सिंगल ट्यूब पास में, if a single tube passes heat exchanger, अगर single tube passes heat exchanger में, अ, उसको कन्वर्ट डबल दो पासेस में कन्वर्ट कर दिया जाएगा सो सेम फ्लो में, अ, सेम फ्लो रेट के लिए, तो pressure drop per unit length in the tube कितना हो जाएगा? Option A increases by one by eight, option B decreases by two square, increases by two two to the power one point six, option D none of these. तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा increase by two power two to the power one point six, ये इसका राइट आंसर है। डायरेक्ट एग्जाम में छपता है क्वेश्चन। तो ये हमारे वीडियो के आज का आखिरी क्वेश्चन है। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन मैं किया हूँ काफ़ी मेहनत करने के बाद। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपसे एक भी वीडियो मिस ना हो। लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए ताकि उसको भी कुछ हेल्प मिल सके। धन्यवाद।